नमस्कार, मैं हूं खुशबू हजारे, आप देख रहे हैं खबर ठिकाना। सर्दियों में स्नोफॉल का इंतजार किसे नहीं रहता है। सभी को लगता है कि कब वो सफेद सफेद बर्फ की चादर गिरे और हम उस बर्फ में खेलें। अब बात करते हैं उस जगह की जहां के लोग इंतजार कर रहे थे बर्फ गिरने की। वहां पर बर्फ तो गिरी, लेकिन जब बर्फ गिरी तो लोग हैरान रह गए कि ये बर्फ है या क्या है। वहां पर सफेद बर्फ की जगह काली बर्फ गिरी और उस काली बर्फ से सभी पहाड़ियां और सभी जगह ढक चुकी है। इस जगह के लोग हैरान हैं कि आखिर ये बर्फ सफेद की जगह काली क्यों हुई। अब काली बर्फ के उस मैदान में ही बच्चे खेलने को मजबूर है। एक्सपर्ट्स का कहना है कि काली बर्फ गिरने के पीछे वजह है प्रदूषण। बहुत ज्यादा मात्रा में वहां पर आसपास कोयला जलाया जाता है, जिस कारण प्रदूषण फैला और उसी कारण ये बर्फ भी काली होकर गिर रही है। एक्चुअली इस जगह पर सर्दियों में टेम्परेचर माइनस फोर्टी डिग्री तक जाता है। ऐसे में गर्म पानी के बड़े-बड़े प्लांट्स इस एरिया के आसपास लगाए गए हैं और वहां पर पानी गर्म करने के लिए कोयला भारी मात्रा में जलाया जाता है और काफ़ी दिनों तक यही माहौल रहता है, जिससे कि प्रदूषण हुआ और इस प्रदूषण से जो गिरने वाली बर्फ है वो काली होकर गिरी है। ये मामला साइबेरिया का है। वहीं पर इस वक्त पहाड़ियां और घर जो है काली बर्फ से ढके हुए हैं।